हेलो एवरीवन, आज मैं सिंपल sugarsyrup बनाने जा रही हूँ, जिसके लिए मैं आपको परफेक्ट रेशो बताऊंगी। यहाँ पर मैंने टू कप्स शुगर का इस्तेमाल किया है और वन कप water लिया है। यही इसका परफेक्ट रेशो है। इसे तेज आंच पर कंटिन्यूअसली चलाते रहना है जब तक शुगर डिसॉल्व ना हो जाए। और ये syrup ना crystalclear बनाने के लिए मैं आपको एक टिप भी दूंगी। देखिए, शुगर डिसॉल्व होने आई और इसको एक बॉयल आने देंगे। अब एक बॉयल आ गया है तो अब आती है टिप की बारी। यहाँ पर मैंने टू स्पून milk के लिए हैं, इसमें डाल दूंगी और जिससे कि चीनी की सारी इम्प्योरिटीज़ झाग के रूप में ऊपर आ जाएंगी। वैसे तो मैंने यहाँ पर रिफाइंड शुगर का ही इस्तेमाल किया है। देखिए, इसके तार नहीं बनाने हैं, बस जैसे ही आपको syrup चिपचिपा सा लगने लगे गैस ऑफ कर दें और इस तरीके से इसका जो इम्प्योरिटीज़ हैं, जो गंदगी है, वो छान लें। देखिए कितना crystalclear syrup बना है। बस अब इसे ठंडा होने देंगे, उसके बाद कांच की शीशी में भर कर फ्रिज में स्टोर कर देंगे। और अब इसका इस्तेमाल हम mocktails और mojito बनाने में कर सकते हैं। याद रखिएगा, आपको तार नहीं बनाना है। अक्सर हम चाशनी में तार बनाते हैं ना, बस ये चिपचिपा होने तक ही हमें इसको बॉईल करना है। तो आपको मेरी sugarsyrup बनाने की रेसिपी कैसी लगी बताइएगा।